दिग्रस शहर में और ग्रामीण इलाकों में कोरोना प्रकोप मानो तेज रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। मंगलवार की शाम तक तहसील के कुल एक्टिव पॉजिटिव कोरोना मरीजों की संख्या 115 थी, जो अब बढ़कर 121 हो गई है। मालूम हो कि मंगलवार देर रात कोविड केयर सेंटर से 13 लोग निगेटिव आने से उन्हें घर भेज दिया गया है। इन 13 लोगों में संभाजीनगर के 10, सूरजनगर के 2 और गांधीनगर से एक शख्स का समावेश था। वहीं बुधवार की सुबह कोविड केयर सेंटर से सूत्रों ने 8 पॉजिटिव रिपोर्ट प्राप्त होने की जानकारी दी, जिसमें मांडवा ग्राम से 6 और संभाजीनगर से 2 और लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके अलावा बुधवार शाम को ही रैपिड एंटीजन टेस्ट के नतीजे भी सामने आए हैं, जिसमें दुर्गा माता चौक से 2 लोग, मांडवा ग्राम से 2, संभाजीनगर से 2 और आर्णी से एक शख्स पॉजिटिव पाया गया है। गौरतलब है कि संभाजीनगर में अष्टविनायक गणेश मंडल द्वारा आयोजित कोविड कैंप में 87 स्वाब सैंपल्स लिए गए थे, जिसमें से 4 की रिपोर्ट पॉजिटिव आने की जानकारी प्राप्त हुई है। ऐसे में कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या 121 हो गई है। एक तरफ दिग्रस तहसील में कोरोना मरीजों की संख्या धड़ल्ले से बढ़ रही है, तो वहीं हाल ही में शाम 5 बजे तक खुले रहने वाले बाजार को अब शाम 7 बजे तक शुरू रखने के संदर्भ में जिलाधिकारी कार्यालय द्वारा परिपत्रक जारी कर दिया गया है। ऐसे में तहसील की जनता को देख संभल के रहना होगा और अपने स्वास्थ्य का ख्याल खुद ही रखना होगा। भीड़भाड़ वाले जगहों में से दूरी बनाए रखने और बताए गए दिशा निर्देशों का पालन करना सभी के लिए अब अनिवार्य होगा, ताकि कोरोना के बढ़ते प्रकोप को कहीं ना कहीं लगाम लगाई जा सके। INBCN NEWS के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।